किसी गाओं में एक बुढ़ा व्यक्ति अपनी बेटे और बहु के साथ रहता था प्रिवार सुखी संपन था, किसी त्रह की कोई प्रेशानी नहीं थी बुढ़ा बाप जो किसी समय अच्छा खासा नोजवान था, आज बुढ़ा पे से हार गया था चलतिस में लड़ खड़ाता था, लाटे की जरूरत पढ़ने लगी, चेहरा जूर्यों से भर चुका था बस अपना जीवन किसी त्रहव्यातित कर रहा था घर में एक चीज अच्छी थी कि स्याम को खाना खाते समय पूरा परिवार एक साथ टेबल पर बैठ कर खाना खाता था एक दिन ऐसे ही स्याम को जब सारे लोग खाने बैठे, बेटा ओफिस से आया था, भूख जादा थी, सो जल्दी चे खाना खानी बैठ गया वो साथ में बहु और एक बेटा भी खाने लगे, बूढे हाथ जैसे ही थाली उठाने को हुए, थाली हाथ से छिटक गई, थोड़ी दाल टेबल पर गिर गई, बहु बेटे ने गहिना दरस्टी से पिता की और देखा, और फिर से अपना खाने में लग गई, बूढे पित थाली किसी अलग कोने में लगवा देते हैं, बेटे ने भी ऐसे सिरह लाया जैसे पत्नी की बात से सहमत हो, बेटा यह सब मासुनियत से देख रहा था, अगले दिन पिता की थाली उस टेबल से हटाकर एक कोने में लगवा दी गई, पिता के दबड़वाते आंखे सब देखते हुए भी कुछ बोल नहीं पा रही थी, बूड़ा पिता रोज की तरह खाना खाने लगा, खाना कभी इधर गेता कभी उधर, चोटा बचा अपना खाना छोड़कर लगातार अपने दादा की तरफ देख रहा था, मा ने पूछा क्या हुआ बेटा, तुम और आप लोग बूड़े हो जाओगे, तो मैं भी आपको इसी तरह कौने में खाना किलाया करूँगा, बच्चे के मुझे ऐसे सुनते ही बेटे और बहु दोनों काफ उठे, सायद बच्चे की बात उनके मन में बैठ गई थी, क्योंकि बच्चा मासुमित के साथ एक बहु कोई तकलिफ ना हो